राज के विध्याले गाओं की शन्नी है गाए भैस बक्री सब ही वहां रहते हैं जाइस तो अब हम आपको जंगल के अंदर लेके जा रहे हैं उसकाले अब कर देखे यह आपको देखे बक्री बक्रा मारना नहीं है जाइन अब अब बग्री शकी प्यार को खड़े होपर के घास खारी है जुटे प्लोज आ गई यह भी उसी के साथ गई अब के पीछे जहार होता है मेरे बहुत तेजाज कंडाली लग चुकिया बहुत देर्द भी हो रहा है विच्छू घास कहते हैं यहां पे लगी यह बहुत तेजार दर्द हो रहा है हाँ और आगे हम और घने जंगल की तरफ जा रहे हैं पूरा जंगल पत्थरों से बढ़ अब जाए और और यह जो रास्ता यह देख सकते हो कितना ओगड़ खाबड़ पूरा आज हमें किसी सीच का बिल्ड़नी लगता हम कहीं भी चड़ जाते हैं हम कहीं भी घुच जाते हैं आज हम इस पहाड को चड़ेते हैं आजो आप भी आजो लेकर आओ सबस्थ आओ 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 आरामसे आओ नहीं फिछलोगे चलो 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 सबस्थ सबस्थ आगे अज़ा आज़ाज सबस पिम्सार मों आख थो भी सब्सक्रान्टीजा telling organismus यु शरे बलते ही गाइब सूंवर्ड हुआ आँ थैप आपको आपको दोस्तों हम नीचे जा रहे हैं जहां पर पानी कभी भी रुखता नहीं है अब पानी नॉन स्टॉप चलता रहता है पीपल के पेड़ को कई सालों से मैं देखता हूं पांस साल बात तो मैं गाउं में आया हूं और उससे पहले मैंने जब जब मैं यहां आया त पीलो पीलो पानी पीलो अब आप लोगो मेरे पीछे पीछे चलना है और भी खतरनाक जंगल में जा रहे हैं टैनियों से बस्ते वें आना केसी को भी कंडाली लगेगी तो जुम्मेबारी मेरी नहीं है जुम्मेबारी तुम्हारी है आओ आओ चलो चलो गहरे जंगल में चलेंगे आज कोई बात में आते रहो आते रहो घबराना निया डर्ना निया आओ आओ कोई नहीं शूटेगा चलो अब मैं आपको दिखाता हूं यह आम का पेर जो कि कितना विशाल हो चुका है काफी सालों की मेहनत किसी वेक्ति की हमारे पूरवजों की रही है उसके बाद यह इतना बड़ा विशाल रूप इसने लिया है अवर आम से ओ उपर ते मेरे भी लगी तुमारे कहा लगी घंडाली मेरे पैर पे लगी तेरे यहां लगी तेरे यहां लगी पैर पे बहुत तर तो रहा है चिनमुनाट मच गई रहा है यह लगी नहीं है यह जड़ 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 पे जारी है यह पीपल के पेड़ पे जारी है सीधी आतमा का पिल्ड बोलो क्या है मच्री नहीं है वो कीड़े होंगे कुछ ना कुछ पानी में घूम लें बहुत चारे पकड़ो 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 कोशिश करो पावड़ लगए यह पर मैं पकड़ क्यों नहीं पारा प्थर मारो यह बड़े तेर भाई तु पीटे कोशिश कर पत्थर नहीं लग जाए कि भाई क्या तुमको पता है कि यह लकड़ी है इस पानी के अंदर क्यों डाली गई है पता सच में यह जो लकड़ी हैं यह जो जिद नीचे दिखाई दे रही हैं यह छिल बनते हैं अच्छा जैसे चूले में रोटियां बनाते न उससे पहले छिल चाहिए होते हैं तो इसकी जो है उपर की यह पूरी की पूरी ना खाल उतर जाएगी लकड़ी की पानी में अखने से हां और फिर यह बड़ी आसानी से बहुत जल्दी जल जाता है बाटा इसले रखनी है य अच्छा चलो फॉलो करते रहो मुझे वह सामने जो तुम्हें रपडियों का जट्था नजगा रहा है वह जट्था है ना वह भी इसलिए तैयार किया गया है ताकि चूले पर खाना बनाए जा सके लोग देखो तुम्हें आवास सुनाइब देरिया सुन इसलिए हारी है असा डर तो लग रहा है इन बच्चों को लेकिन उसके बाजित भी इनका हुसला बलंद है कि हम उप गाउं तक इसी रास्ते से जाना है डरने का नहीं लाइफ में चलते रहने का टेंचन का इखो लेंदे का स्वाइब हुस्टा बाइचान सकर भालू आजाए ना तो उपर को मत भागना नीचे को भागना के तर को भागोंगे नीचे को कि अधर के हमारी नीचे को नहीं जहां से हम नीचे से आये हैं कि आवाज सुंबहो सदॉड़्यूचिशिशिशिश श कटेडिया केननी यह चोडीया करूंगे अजीवजीव लाई है उपर कौन बाठा है ये भी एक रास्ता है जो उपर की तरफ हमें लेके जा सकता है हम पहुच गए हम पीछे की तरफ से आहें पीलो पानी पीलो अच्छा ना अगी जा चलतरो मेरे साथ ये जो ये जो ग्रील अना रिदी लगवा ये सरकार ने ताकि ने जो क्या होता था जो क्या होता कई बार लोग भी गिर जाते थे गाय भाइस बकरी अगरा चड़ती थी तो गिर जाती ती यहां तुम चड़ रहे हो ना यहां पर यह बांदा जाता है गाय भाइस बकरी हो आई का यह वह बश्यक्ता है कि अच्छर अच्छर था था यह हाई अच्छर था न हमारा पास। कि इस अच्छर परचण जाएगा गाय काय भी महा गया होगी और ना झाल एंट